हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का इस चैनल पे स्वागत करता हूं और आज मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं एम्प्लॉयर्स प्रोविडेंट फंड की जो भी आपकी धनराशि है जो इसमें EPF account में जमा हो चुकी है, उस राशि को, धनराशि को कैसे आप अपने बैंक खाते में प्राप्त करते हैं, उसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा। जो भी प्रक्रिया आप अभी जानेंगे वो सिंपल रहेगा, क्योंकि हम जानेंगे सबसे पहले कि अपना खाते में, पीएफ खाते में कितना बैलेंस पड़ा है। सो, जब हम देखेंगे कि अपने खाते में कितना राशि, धनराशि उपलब्ध है, उस हिसाब से अपने अकाउंट या खाते पर कितना टैक्स डिडक्शन लागू होगा ये हमें पता चलेगा। तो जब हम क्लिक करेंगे अपने मेंबरशिप आईडी पे ला लॉगिन करने के बाद, तो अपने को एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट डाउनलोड होगा। इस पीडीएफ डॉक्यूमेंट में अपना हर मा, मासिक अपना कंट्रीब्यूशन कितना है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में अपना कितना धनराशि एकत्रित हुआ है, उस अकाउंट में, उस खाते में जितना भी धनराशि है, आप जब किसी कंपनी से आप रिलीविंग ले चुके हैं और दो महीने पर्याप्त हो चुके हैं, तब आप उस खाते में के पूरी धनराशि को अपने बैंक अकाउंट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस प्रक्रिया में आपको सबसे पहले KYC enabled form fill up करना है, जहां पे आपको आपका बैंक डिटेल्स, आधार नंबर पहले से ही वेरीफाई करवाना पड़ेगा। एक बार आपका आधार कार्ड और बैंक डिटेल्स वेरीफाई हो चुके हों, तब आप डायरेक्टली ऑनलाइन ही क्लेम कर सकते हैं। ऑनलाइन क्लेम करने के लिए फॉर्म नंबर 19, जो कि एक फाइनल सेटलमेंट फॉर्म रहेगा, इसे कॉम्पोजिट फॉर्म भी कहते हैं। तो इस फॉर्म को आप जब फिल करते हैं तो आपका जितना भी धनराशि एकत्रित हुआ है, आप पूरा धनराशि भुगतान कर सकते हैं।
तो ये प्रॉब्लम है कि EPF डाटाबेस में पैन लिंक नहीं हो रहा है। ये बहुत सारे कर्मचारियों का प्रॉब्लम है अभी ये। तो इसे हम नज़रअंदाज करते हैं क्योंकि अपना विड्रॉवल अमाउंट पचास हज़ार पार नहीं हुआ है। तो अपन जब क्लेम स्टेटस या ऑनलाइन क्लेम पे क्लिक करते हैं ऑनलाइन सर्विसेज में जाकर, तो हमें कुछ इस तरह नज़र आता है कि अपना पूरा डिटेल्स, जो भी डिटेल्स अपने हैं, अपने मेंबर डिटेल्स हो या चाहे बैंक खाता के डिटेल्स, हमें ये सब एक बार रीवेरीफाई करना है। अगर कोई गलती है तो आप फिर से एक के वाई सी फॉर्म फिर से जो भी गलती है उसे अप्लाई करें और उसे वेरीफाई होने तक वेट करें। ये वेटिंग पीरियड एक हफ्ता हो सकता है या दो हफ्ते। तो जब आपका आधार और बैंक अकाउंट वेरीफाई और सही आप मानते हैं तो आप आगे प्रस्थान करें। जब आप आगे प्रस्थान करेंगे तो जिस अमाउंट को आप अपने खाते में देख रहे हो, क्या उस पर टैक्स लगेगा या नहीं, उसके बारे में डिटेल एक फ्लो चार्ट दिया हुआ है यहाँ पर। अगर आपका अमाउंट थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा है और आपका पाँच साल से ज़्यादा किसी कंपनी में आप काम करते करते आ रहे हैं तो आपको टीडीएस नहीं लगेगा, न टैक्स लगेगा। और अगर पाँच साल के अंदर आप निकल जा रहे हो उस ऑर्गेनाइजेशन से और उस अमाउंट को आप विड्रॉ करना चाह रहे हो और आपने पैन ऑलरेडी दाखिलाना कर चुके हैं और वे वो वेरीफाई हो चुका है, तो अगर आप फॉर्म 15G या H सबमिट करते हैं तो टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप सबमिट नहीं करते हैं तो 10% का टैक्स लगेगा। और अगर आप पैन सबमिट ही नहीं किया है और आप पाँच साल के अंदर विड्रॉ करना चाह रहे हो और आपका अमाउंट है थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा, तो थर्टी फाइव परसेंट, लगभग थर्टी फाइव परसेंट का टीडीएस लागू होगा आपके अमाउंट पर। और मेरे इस केस में मेरा अमाउंट थर्टी थाउजेंड से कम है तो मेरे को कोई टैक्स नहीं लगेगा, नहीं लगेगा। तो इस प्रकार ये कुछ फ्लो चार्ट है यहाँ पर। आप चाहे तो आप एक बार पॉज करके देख सकते हैं इस वीडियो को। और जब हम आगे प्रस्थान करने के लिए proceed for online claim button दबाएंगे तो हमें आधार से लिंक्ड जो भी मोबाइल नंबर है उसे एक ओटीपी आएगा। ध्यान रखें, आपका जो भी नंबर लिंक्ड है आपके आधार कार्ड से वो आपके साथ रखें, ताकि जो भी ओटीपी आपको मिलेगा वो आप यहाँ पर एंटर करके आगे प्रस्थान कर सकते हैं।
तो मैं अभी क्लिक करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर अपने को अपने को थोड़ा डिटेल्स मांग रहा है यहाँ पर। I want to apply for, माने किस लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पर PF withdrawal, only PF withdrawal पे क्लिक करूँगा। ये फॉर्म नंबर 19 है, जो कि फाइनल या कॉम्पोजिट पीएफ भी माना जाता है इसे। तो जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो एक डिस्क्लेमर आएगा कि आपका पैन नहीं लिंक्ड है और आपका पाँच साल से कम आप आ, काम करे हैं और आपका 35% लगेगा टैक्स अगर आप पचास हज़ार से ज़्यादा विड्रॉ करते हैं। तो मैं इसे हाँ करता हूँ और आगे इस एक्नॉलेजमेंट को मैं अप्रूव करता हूँ इस क्लिक बॉक्स को, इस चेक बॉक्स को क्लिक कर कर। तो इसमें ये लिखा है कि जो भी डाटा है ये मेरे ज्ञान अनुसार पर्याप्त और सही है और जो भी यूएएन पोर्टल में है वो मेरा ही है और अगर कोई गलती से मिसयूज मैं करना चाहता हूँ तो ये पूरा का पूरा अमाउंट EPF रिटेन कर लेगा। तो इस प्रकार कुछ डिक्लेरेशन है, तो मैं इसे एक्सेप्ट करता हूँ और क्लिक करूँगा गेट आधार ओटीपी बटन पर। जब मैं इस क्लिक आधार, जब इसमें जब मैं इस गेट आधार ओटीपी क्लिक करूँगा तो जो भी मुझे ओटीपी प्राप्त होगा लिंक्ड आधार से लिंक्ड मोबाइल पर, उस आधार से लिंक्ड ओटीपी को मैं यहाँ पे ये टेक्स्ट बॉक्स में मैं एंटर करूँगा। अब आगे देखते हैं, देखते हैं मेरे फ़ोन पे क्या आया है अभी ओटीपी। तो आप ध्यान रखें, आधार से लिंक्ड जो भी मोबाइल नंबर है वो EPF से सेम रहने की कोई आवश्यकता नहीं है, चाहे आपका दूसरा भी मोबाइल क्यों ना हो। इसे बस आधार से लिंक्ड जो भी मोबाइल फ़ोन को ओटीपी आएगा उस ओटीपी को आपको यहाँ एंटर करना है, बस उतना ही काफ़ी है दोस्तों। जब आप अप्लाई कर चुके हैं तो आपको एक ट्रैकिंग आईडी पर प्राप्त होगा जो जनरेट होगा और क्लिक यह हियर पे एक बटन दबाने से आपको एक डिटेल्ड फॉर्म आएगा जो कि PF settlement, PF final settlement form है। जब हाँ आप क्लिक करोगे इस फॉर्म पर तो ये कुछ फॉर्म, ये फॉर्म कुछ ऐसा नज़र आएगा।
यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल्स है कि हम कब ज्वाइन हुए थे, किस ऑफिस में ज्वाइन हुए थे, रीज़न क्या था रिलीव लेने का, तो ऐसा कुछ फॉर्म है। तो बस ये है फॉर्म क्लेम करने का तरीका। अब मैं बताऊंगा कि आगे ट्रांसफ़र कैसे करते हैं। अगर आप फ्यूचर में कभी किसी दूसरे एम्प्लॉयर के पास ज्वाइन होते हैं और आपको इस प्रीवियस पेंशन अमाउंट को, जो कि हम अभी पेंशन अमाउंट नहीं विड्रॉ करे हैं, इस पेंशन अमाउंट को अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले यहाँ पे ये प्रीवियस एम्प्लॉयर बटन पे क्लिक करना पड़ेगा और जो भी प्रीवियस एम्प्लॉयर की मेंबरशिप आईडी या मेंबर आईडी या यूएएन नंबर है उसे आप एंटर करेंगे और गेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। जब आप ये सही डाटा देते हैं तो आपको बिना कोई एरर वहाँ पे डाटा बताएगा कि आपका, आप किस कंपनी में काम कर रहे थे, उसमें कितना अमाउंट पड़ा है और उसे कब ट्रांसफ़र करना है, किस लिए ट्रांसफ़र करना है, उसका कुछ डिटेल्स है वहाँ पे जो कि बहुत आसान है। और जब आप ये ऑनलाइन सर्विसेज में जाके click for online tracking of claims को क्लिक करेंगे तब कुछ इस प्रकार नजर आएगा। ट्रैकिंग आईडी, फॉर्म टाइप, कौन सा फॉर्म टाइप है, कब अप्लाई किया है आपने, और अथॉरिटेटिव रिजल्ट क्या है, क्या वो अप्रूव हुआ है या नहीं, वो वहाँ पे नजर आएगा। और अभी करंट स्टेटस क्या है कि ऑनलाइन सबमिट फॉर्म हुआ है। तो बस इतना ही दोस्तों, थोड़ा बहुत थोड़ा तो आसान तरीका है। अगर आपका ऑनलाइन केवाईसी अप्रूव हो चुका है और Aadhaar enabled mobile phone, Aadhaar से लिंक्ड मोबाइल फ़ोन और बैंक केवाईसी अप्रूव्ड एम्प्लॉयर की तरफ से रहा हो तो यह फॉर्म बहुत आसानी से ऑनलाइन आप क्लेम कर सकते हैं। तो बस इतना ही दोस्तों, आने वाले अगले वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।